हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। सो दोस्तों, जैसे कि प्रॉमिस किया है, यस, छोटे कंपनीज को ज़्यादा से ज़्यादा कवर करने की हम लोग कोशिश करेंगे। अभी छोटे कंपनीज तो आपको हर एक सेक्टर में यहाँ पे मिल जाते हैं और जैसे कि मैंने आप लोगों को कहा है, सेक्टर मतलब सिर्फ ऐसा नहीं होता है कि केमिकल हो गया, फार्मा हो गया, ऑटो हो गया, स्टील मेटल हो गया करके आईटी हो गया, वो तो सेक्टर है ही। प्लस उसी के साथ साथ यस, अलग अलग टाइप के बिजनेस थीम भी हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाते हैं। अभी इसके पहले का वीडियो भी आप लोगों ने देखा ही होगा, वो एक अलग थीम थी। तो वैसे एक और थीम को पकड़कर भी यहाँ पे इसके पहले यहाँ पे मैंने वीडियो बनाया था। और जैसे मैंने कहा कि जब मार्केट नीचे रहता है तो इन स्टॉक्स को कवर करना बहुत सिंपल हो जाता है, मार्केट टॉप पे आ जाता है तो ये स्टॉक भी हम लोग को, जो अच्छे स्टॉक्स रहते हैं वो भी हम लोग को भागते हुए देखने को मिल जाते हैं। मार्केट टॉप पे आता है ना, जो स्टॉक फंडामेंटली वीक भी होता है ना, वो भी भागना स्टार्ट करता है, ठीक है। तो इसलिए हम लोगों ने देखा है कि लॉन्ग टर्म में बाजार ऊपर ही जाता है ना, तो अल्टीमेटली हमें बेनिफिट यहाँ पे मिल ही जाता है। सो यहाँ पे इस वीडियो में हम लोग कौन से थीम की बात करने वाले हैं, तो दोस्तों बात करने वाले हैं लग्जरी थीम के बारे में। अभी लग्जरी थीम मतलब क्या, तो इसके पहले भी मैं इसके ऊपर वीडियो बना चुका हूँ, खास करके वो रिपोर्ट मैंने कवर की थी, कौन सी वाली, यस, नाइट फ्रैंक की रिपोर्ट हम लोग को आते हुए देखने को मिल जाती है। सो ये रिपोर्ट किससे रिलेटेड होती है, ये रिपोर्ट ये बताती है कि हमारे भारत देश में कितने ज़्यादा लोग अमीर बनते जा रहे हैं, यस, मिलियनियर्स की संख्या कितनी बढ़ती जा रही है, एंड अगर लोगों के पास ज़्यादा पैसा जा रहा है तो वो पैसा कहाँ पे डाइवर्ट हो रहा है, आइदर कोई इन्वेस्टमेंट करेगा या फिर बहुत ज़्यादा खर्चा भी करेगा। अगर खर्चा करेंगे तो कौन से चीज़ों के ऊपर खर्चा करेंगे, हम कोई छोटे मोटे खर्चों की बात नहीं कर रहे, यस, हम लोग बड़े खर्चों की यहाँ पे बात करें। बड़े खर्चे मतलब जैसे अभी मैंने आप लोगों को बोला कि थीम क्या है, लग्जरी आइटम्स। यस, जब जब यहाँ पे हम लोगों ने देखा है कि लोगों के पास पैसा ज़्यादा आना स्टार्ट हो जाता है, वो लग्जरी चीज़ों के और ऑटोमेटिकली हम लोगों को मूव होते हुए देखने को मिल जाते हैं। और इसका सबसे बेस्ट एग्जांपल ये है कि बहुत सारे लोग ऐसे भी होते हैं कि लग्जरी आइटम्स को वो खरीदना चाहते हैं, बट अगर उनके पास पैसा नहीं तो वो लोन लेते हैं, जो कि सबसे बड़ी बेवकूफ़ी यहाँ पे रहती है। एनीवेज, सो ये जो रिपोर्ट थी नाइट फ्रैंक की, तो उन्होंने बताया था कि इंडिया में कैसे मिलीनियर्स की संख्या बढ़ती जा रही है और आने वाले समय में ये संख्या कितनी बढ़ने वाली है, 2025 तक, 30 तक, ये हम लोगों ने ऑलरेडी बहुत सारे रिपोर्ट्स में इन चीज़ों को कवर किया है। और अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो जैसे कि आपको पता है कि बहुत सारे लोगों के ऊपर पैसों की यहाँ पे बारिश हो रही है, एंड इससे चीज़ें हमें मतलब कहाँ से चीज़ें हम लोग को ये पता चलती है क्रॉस वेरीफाई करने के लिए, तो यस, सरकार की आमदनी कितनी हो रही है इसी से तो पता चलेगा, मतलब इनकम टैक्स का डेटा। सो इनकम टैक्स में अगर देखा गया दोस्तों, दो प्रकार के टैक्सेस होते हैं, एक होता है डायरेक्ट टैक्स, एक होता है indirect tax. So direct tax के कलेक्शन की अगर हम लोग बात करें तो हम लोगों ने देखा था कि पिछले समय लगभग सोलह साढ़े सोलह लाख करोड़ का इनकम सरकार को यहाँ पे हुआ था टैक्स के माध्यम से। मैं डायरेक्ट टैक्स कलेक्शन की बात कर रहा हूँ, इनकम टैक्स की, जो कि बाद में सवा अठारह लाख करोड़, मतलब कितना है, लगभग लगभग दस परसेंट का इजाफा यहाँ पे सरकार के इनकम के इसमें हम लोग को होते हुए देखने को मिल रहा था टैक्स के फॉर्म में, ठीक है। देन अगर हम लोग यहाँ पे बात करें दोस्तों तो जीएसटी इनडायरेक्ट टैक्स का कलेक्शन भी 18 लाख करोड़ के पार जा चुका है, एंड उसमें तो 22% का इजाफा हम लोग को देखने को मिल रहा है। सो इसका अर्थ क्या है? ऑब्वियसली सरकार भी कब कमाएगी? जब लोग कमाएंगे, ठीक है। तो इसी चीज़ के चलते दोस्तों यहाँ पे हम लोगों को पता चल जाता है कि बहुत ही अच्छी खासी आमदनी होते हुए देखने को मिल रही है। एंड जैसे कि मैंने आपको कहा कि ये जब पैसा यहाँ पे ज़्यादा आता है लोगों के पास तो वो लग्जरी आइटम्स के ओर हम लोग को ज़्यादा शिफ्ट होते हुए देखने को मिल जाते हैं। एंड उनमें अगर देखा गया दोस्तों तो कौन से शेयर्स स्टडी करने चाहिए ये तो मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, बट उन्हीं स्टॉक्स को हम लोग वापस दोबारा कवर करेंगे। सबसे पहले देखा गया दोस्तों तो घड़ी एंड उसी के साथ साथ गाड़ी, इसमें ज़बरदस्त हम लोग को पैसा जाते हुए देखने को मिल जाता है। अगर आप इच्छा हो तो इन चीज़ों को गूगल के ऊपर सर्च करके भी देखोगे तो आपको बहुत सारे रिपोर्ट्स भी यहाँ पे मिल जाएंगे। सो घड़ी के हिसाब से अगर मैं बात करूँ दोस्तों, घड़ी मतलब कोई छोटी मोटी घड़ियों की बात नहीं हो रही दोस्तों, बहुत लग्जरी आइटम्स। मैं अभी आपको बताऊंगा कि कितने दाम की घड़ियाँ। तो इससे रिलेटेड कौन सा स्टॉक जो हम लोगों ने स्टडी किया था वो था Ethos limited. Yes, Ethos limited की बात करें तो आप देख सकते हो जब से शुरू हुआ है, जब से मतलब 2022 में ही स्टार्ट हुई है कंपनी। बहुत सारे आईपीओज आए थे हाल ही के अगर हम लोग बात करें तो, तो 2022 जून में इसकी शुरुआत हुई थी। अभी क्या है, जून 23 के बाद जुलाई अगस्त सितंबर, मतलब हार्डली एक सवा साल ही हो चुका है। और सवा साल में कंपनी ने कितना परफॉर्मेंस दिया है, 135% के रिटर्न। सिर्फ रिटर्न्स नहीं देखना है, ये तो फाड़ के फेंक दो, मैं पहले ही बोल चुका हूँ। भागा क्यों होगा, इससे रिलेटेड ये पहले पॉइंट मैंने कवर करके रखा था कि देखिए इसकी पॉसिबिलिटी है करके, जाना है नहीं जाना है वो आपकी चॉइस, ठीक है। मैं किसी को रिकमेंडेशन नहीं देता हूँ क्योंकि इतने सारे वीडियोस यहाँ पे कवर करने होते हैं। सो अभी हम कह सकते हैं कि लॉजिक के हिसाब से कंपनी ने बहुत अच्छा परफॉर्मेंस यहाँ पे दे रहे हैं, आज भी टॉप लेवल पे चलते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाते हैं। तो बहुत सारे उनके कमेंट भी आते थे, सर आपने तो बताया था एक स्टॉक इतना भागा, आप वीडियो कवर नहीं कर रहे हैं, कोई गड़बड़ है क्या? कोई गड़बड़ बिड़बड़ नहीं है। प्रॉब्लम यह है कि हाँ, जो बिगिनर्स रहते हैं वो ऐसे टॉप लेवल पे स्टॉक्स में ब्लाइंडली निवेश करना पसंद यहाँ पे कर देते हैं। तो मैं पहले बता दूं दोस्तों कि ऐसा ब्लाइंडली निवेश करना नहीं होता है। अभी देखिए इथॉस के ऊपर अगर आप जाओगे, ये इनकी वेबसाइट है, तो रोलेक्स जैसे बड़े बड़े रैडो की अगर हम लोग बात करें, बहुत सारे प्रीमियम वॉचेस आपको देखने को मिलेंगे। अभी प्रीमियम वॉचेस के दाम भी अगर आप देखोगे इनके वेबसाइट के ऊपर जाके तो देखिए छप्पन लाख की घड़ी है, जस्ट इमेजिन छप्पन लाख की। अभी आप बोलोगे कोई खरीदेगा, अरे खरीदने वाले बहुत है दोस्तों, ठीक है, इसीलिए तो इनका बिजनेस इतना चलता है। अभी आप बोलोगे किस हिसाब से इनका बिजनेस चलता है, कंपनी के नंबर आते हैं, क्वार्टरली नंबर देख लेना, इस वक्त के क्यू वन के नंबर क्या शानदार थे, नंबर्स के बाद ही स्टॉक पंद्रह बीस परसेंट भागा था। तो ये सारे, ये देखिए बहुत सारे घड़ियाँ आपको मिलेंगी, चार लाख, पाँच लाख, दस लाख, पंद्रह लाख, अट्ठाईस लाख, अलग अलग टाइप की, सिक्सटी वन लैक्स, ये देखिए, ठीक है। तो खरीदने वाले बहुत सारे लोग रहते हैं दोस्तों। और ये कौन खरीदेगा, ऑब्वियसली बिजनेस पर्सन, उन वही लोग तो ये यहाँ पे चीज़ें खरीदेंगे। एंड बैलेंस शीट भी आप देख सकते हो ज़्यादा अवेलेबल नहीं है, तीन स्ट्रिप्स की बैलेंस शीट अवेलेबल है। 138 करोड़, 200 करोड़, 600 करोड़ के रिजर्व्स हो चुके हैं, मतलब अच्छा प्रॉफिट है। कर्जा कितना है, 17 करोड़ था, फिर 27 करोड़ बढ़ गया, फिर अभी 7 करोड़ कम कर दिया, अच्छी बात है। देन शॉर्ट टर्म बोरिंग ज़्यादा कुछ है नहीं। कैश एंड कैश इक्विवेलेंट की बात करें तो कितना है, 224 करोड़ है। तो ऑब्वियसली छोटी साइज़ की एक कंपनी है, 2007 में ही इनकॉर्पोरेट यहाँ पे हुई थी, शुरुआत इसकी हुई थी। एंड आप यहाँ पे देख सकते हो लग्जरी वॉचेस में, प्रीमियम वॉचेस में ये इंडिया का लार्जेस्ट लग्जरी ब्रांड हम लोग को देखने को यहाँ पे रिटेल प्लेयर देखने को मिल जाता है। आप ऐसा भी यहाँ पे बोल सकते हो, ब्रांड नहीं बोल सकते। ये देखिए रिटेल प्लेयर मतलब जो बड़े बड़े ब्रांड्स रहते हैं। अभी हम लोगों ने देखा रैडो की बात करें, ठीक है, टैग ह्यूअर की अगर हम बात करें, देन रोलेक्स की अगर बात करें, लिस्ट बहुत लंबी रहेगी, हैबलॉट से लेकर बहुत सारे आपको ब्रांड्स देखने को मिल जाएंगे इनके कलेक्शन के इसमें। सो ये रिटेल है, बेचने का काम करते हैं। जैसे डीमार्ट भी क्या है, रिटेलर का तो काम करता है, वो थोड़ी ना कुछ चीज़ें बनाता है। हाँ छोटा मोटा कुछ रहता है उनका सेगमेंट, बट बाकी चीज़ें क्या रहती है, हाँ बाकी बनाई हुई जो कंपनी होती है उनका सामान वो बेचते हैं, ठीक है। रिलायंस रिटेल भी क्या करता है, तो रिटेल का बिजनेस एकदम मस्त चलता है। सो मार्केट कैप देखिए दोस्तों चार हज़ार करोड़, मतलब आपके दिमाग में घंटी बजनी चाहिए भाई, ये जब गिरेगा ना तो मस्त पचास चालीस परसेंट गिरेगा। देखिए ये कोई हार्ड एंड फिक्स रूल नहीं होता है, बट आपके मेंटली इसमें पहले ही चीज़ें बैकग्राउंड में ऐसी चलनी चाहिए सबकॉन्शियस माइंड में कि भाई ये SMALL CAP है, मतलब गिरेगा तो एकदम मजबूत गिरेगा। तो ये चीज़ें हमें पता है यहाँ पे होनी चाहिए। देन अगर हम लोग बात करें तो थोड़ा सा और यहाँ पे नीचे आना चाहूँगा, देखिए रिटेल सेगमेंट में ये कंपनी को भी काउंट किया जाता है, ठीक है, तो ये पॉइंट भी हमें पता होना चाहिए। एंड कंपनी के इस वक्त के नंबर्स भी आप देख सकते हो, अच्छे खासे थर्टी फोर करोड़ का net operating profit and net profit अठारह करोड़ का कंपनी ने यहाँ पे कमाया था। Then P N L भी देख सकते हो, कई सालों का पहले कंपनी घाटे में थी, फिर चार करोड़ ग्यारह करोड़ फिर जीरो हो गया इनिशियल स्टेज पे, फिर पाँच तेईस साठ पैंसठ करोड़ लगातार कंपनी का अच्छा बिजनेस यहाँ पे चल रहा है। शेयर होल्डिंग पैटर्न की भी बात करें तो छोटे कंपनीज में शेयर होल्डिंग पैटर्न अच्छा होना चाहिए, सिक्सटी थ्री परसेंट है, एफ I S छः साढ़े छः परसेंट, डी एस साढ़े दस परसेंट एंड पब्लिक उन्नीस परसेंट। तो डेफिनेटली हम कह सकते हैं इंस्टीट्यूशंस का भी पार्टिसिपेशन थोड़ा सा हमारा कॉन्फिडेंस बढ़ा देता है। तो इथॉस लिमिटेड आप देख सकते हो, अगर आपको ये थीम अच्छी लगती है लग्जरी थीम, तो इसमें आप इथॉस लिमिटेड को फोकस में रख सकते हो। देन अगर हम लोग बात करें तो घड़ी के साथ साथ गाड़ी, गाड़ी मतलब कोई छोटे मोटे गाड़ियों की बात नहीं कर रहे दोस्तों, प्रीमियम लग्जरी कार्स उनकी हम लोग बात करें पचास लाख साठ लाख, उसमें देखा गया तो लैंडमार्क कार, ये भी स्टॉक मैंने आप लोगों को स्टडी करने के लिए दिया था। देखिए मैं अगेन कह रहा हूँ, ओपनली कह रहा हूँ कि ये कंपनी मेरे पास भी नहीं है, बट हाँ मैंने आपको स्टडी करने के लिए दिया था। आपका बोलते हैं ना वो फोकस रहना चाहिए स्टडी कि कहाँ पे क्या क्या चीज़ें हो सकती है करके, फिर आप जब मौका आएगा ना आप परफेक्ट टाइम पे चौका मारोगे। बट आप ये कहोगे कि नहीं नहीं जब मुझे प्यास लगेगी तब मैं कुआँ मतलब बोलते हैं ना खोदने के लिए शुरुआत करूँगा, तब कोई फ़ायदा नहीं है। पहले से ही ये सारी चीज़ें प्रिपरेशन करना होता है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कि इस प्रकार से आप एक्सपेरिमेंट करते रहोगे तो देखिए सेवेंटी टू परसेंट के रिटर्न्स बनते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं, ठीक है। क्यों? क्योंकि अल्टीमेटली लैंडमार्क कार भी काम क्या करती है, देखिए अभी अभी जस्ट कंपनी स्टार्ट हुई है, स्टार्ट मतलब लिस्ट हुई है। सो आप चेक कर सकते हैं सिंगल स्ट्रिप की बैलेंस शीट ही यहाँ पे अवेलेबल है, तो ज़्यादा इन्फॉर्मेशन अवेलेबल नहीं है, तो ये रिस्की कंपनी है। तो आप देख सकते हैं देखिए नाइनटीन नाइनटी एट में इसकी शुरुआत हुई थी एंड ये भी अगर आप देखोगे तो ये भी रिटेल बिजनेस ही है, ठीक है। कोई गाड़ी बनाता नहीं, लैंडमार्क आपने ऐसी गाड़ी सुनी है नहीं, तो ये क्या करते हैं, ये जो गाड़ियाँ हैं जैसे कि मर्सिडीज बेंज, होंडा, जीप, ये गाड़ी बनाने वाली कंपनी है ना, उनके डीलरशिप है इनके पास। फॉक्सवैगन की बात करें, रेनॉल्ट की बात करें, तो इनको ये बेचने का काम यहाँ पे करती है। The company also caters to the commercial vehicle, अच्छा ठीक है, मतलब अशोक लेलैंड का भी बिजनेस ये करती है कमर्शियल व्हीकल में, तो बहुत अच्छी बात हम लोग को देखने को मिल रही है। तो जितने इतने कस्टमर जुड़ते जाएंगे अच्छी बात है। केवल तीन हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है, मतलब बहुत ही छोटे कंपनी से, तो ये पॉइंट हम लोग को पता है यहाँ पे होना चाहिए। सो अल्टीमेटली ये बोलने के लिए रिटेल वाली कंपनी है, बट अगर ऑटो सेक्टर में कुछ उन्नीस बीस हुआ तो ये भी कंपनी पिटेगी, क्यों? क्योंकि अल्टीमेटली गाड़ियाँ बेचने का ही तो काम यहाँ पे करती है। अगर हम लोग यहाँ पे बात करें कंपनी के नंबर्स की, तो अभी तक के नंबर्स कैसे रहे, तो अठारह करोड़ था, फिर चौबीस करोड़ का लॉस, उनतीस करोड़ का लॉस। छोटे कंपनीज में दोस्तों यही होता है, सीसॉ रहेगा, ऐसे रोलर कोस्टर ऊपर नीचे ऊपर नीचे, कंसिस्टेंसी बहुत कम रहती है। 11 करोड़ 66, फिर 85 बहुत बढ़िया, फिर 74। तो अभी तक अगर देखा गया कंपनी ने डिसेंट परफॉर्मेंस ही यहाँ पे दिखाया है। एंड शेयर होल्डिंग पैटर्न देखेंगे 53% प्रमोटर है, साढ़े दस परसेंट एफ I S है। डी एस की बात करें तो चौदह सवा चौदह परसेंट एंड पब्लिक की बात करें तो बाईस परसेंट। तो छोटे कंपनीज में देखा गया प्रमोटर के साथ साथ डी एस एफ एस भी होते तो थोड़ा सा यहाँ पे हम लोग को अच्छा भी लगता है कि चलो उन्होंने भी ड्यू डिलीजेंस यहाँ पे किया ही होगा। रिजर्व्स की बात करें तो 400 करोड़ के आसपास के रिजर्व्स है। कर्जे की बात करें तो 5 करोड़ का ही कर्जा देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो आप चाहो तो इस कंपनी को भी स्टडी कर सकते हो। ये सारे कंपनियां कौन सी है दोस्तों? यस, ये पैसों वाले की कंपनी आप ऐसा बोल सकते हो जो बहुत ज़बरदस्त यहाँ पे पैसा कमाते हैं, ठीक है। 50 लाख की घड़ी क्या एक आम इंसान ले पाएगा? ठीक है, मतलब एक कैजुअल इसमें ही मैं बात कर रहा हूँ, ऑब्वियसली नहीं, जो जिसके पास बहुत ज़्यादा पैसा है, 50 लाख की गाड़ी ऑब्वियसली जो रिच पर्सन यहाँ पे रहता है। एंड नाइट फ्रैंक की रिपोर्ट यही बताती थी कि ये मिलियनियर्स की संख्या इंडिया में बढ़ती जा रही है, तो डेफिनेटली इन कंपनीज में भी वो बिजनेस अच्छा खासा बढ़ने के चांसेस बढ़ जाते हैं। देन दोस्तों नेक्स्ट कंपनी की अगर हम लोग बात करेंगे, ये क्या, क्या आ गया सामने, तो दोस्तों ये है एंटिक्स। अलग अलग चीज़ें हम लोगों ने यहाँ पे देखे होंगे, शो पीसेस देखे होंगे, ठीक है। तो दोस्तों डेफिनेटली लोगों की जब आमदनी यहाँ बढ़ जाती है तो इस प्रकार की चीज़ें भी घर में आना स्टार्ट यहाँ पे हो जाती है। इससे रिलेटेड मैंने पर्सनल एग्जांपल भी आप लोगों को दिया था कि मेरा दोस्त इसी चीज़ों को यहाँ पे मतलब बहुत भला बुरा यहाँ पे कहता था कि ये क्या मतलब फालतू की चीज़ें, क्यों लोग ऐसा पैसा खर्च करते, एंड आज उसकी बहुत ही अच्छी खासी कमाई हो रही है तो उसके घर में यही चीज़ें मिल मिल जाती है। तो मतलब यही चीज़ें होती है दोस्तों, जब पैसा नहीं होता है तो हम लोग यही सोचते हैं कि ये चीज़ें खरीद के क्या मतलब क्या टाइम पास वाली चीज़ें हैं, ठीक है। बट जैसे पैसा आ जाता है दोस्तों तो खर्च कहाँ पे करेंगे, एक टाइम के बाद नॉर्मल चीज़ें यहाँ पे ज़िंदगी रुक जाती है, उसके बाद इसी चीज़ों की ओर लोग यहाँ पे खर्च करते हुए देखने को मिल जाते हैं। तो इसी चीज़ के चलते दोस्तों प्रीति इंटरनेशनल, यस, ये कंपनी मैंने आप लोगों को स्टडी करने के लिए यहाँ पे दी थी, आप चाहो तो इसको स्टडी कर सकते हो। देन अगर हम लोग यहाँ पे बात करें दोस्तों तो आप देख सकते हैं हम लोग उसके वेबसाइट के ऊपर यहाँ पे आ चुके हैं। तो आप देख सकते हो कि इसी प्रकार से जो अलग अलग आप लोगों को डेकोरेशन वाली चीज़ें रहती है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगी, ठीक है। अगर डाइनिंग रूम की बात करें, ऑफिस फर्नीचर, लिविंग रूम की बात करें, इसका मैं कुछ एग्जांपल देना चाहूँगा। तो ये देखिए Royal Enfield, wooden Royal Enfield आपको ऐसे देखने को मिल जाएगी बाइक, 37,000 का कॉस्ट है। साइकिल आप देख सकते हो शोपीस से रिलेटेड, इसका प्राइस 21,000 का है करके, ठीक है। एंड लोग ऐसी चीज़ें खरीदते भी है ऑब्वियसली। एक आम इंसान जिसकी सैलरी मान लीजिए 20,000 50,000 अगर होगी, वो ऐसे थोड़ी ना चीज़ें खरीदेगा 30,000 वाले एंटिक चीज़ें, तो डेफिनेटली खरीदेंगे नहीं वो। तो ये खरीदने के काम किसके होते हैं, जैसे मैंने कहा कि हाँ जिनके पास बहुत ज़्यादा पैसा है वही इन सारी चीज़ों के साथ डील करते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाते हैं। और इस कंपनी के लिए सबसे खास बात कब निकली, यस, जब इन्होंने गोदरेज के साथ पार्टनरशिप की। यस दोस्तों, अभी की अगर हम लोग बात करें जून के एंड में, ठीक है, जून का एकदम आखिरी खत्म होने को आया था, तभी प्रीति इंटरनेशनल ने ऑफिशियली अनाउंस किया कि उनकी ये जो कंपनी है फर्नीचर एंड लाइफस्टाइल ब्रांड से रिलेटेड, तो गोदरेज इंडस्ट्री के साथ उन्होंने क्या किया है, पार्टनरशिप यहाँ पे अनाउंस कर दी है। सो अंडर दिस पार्टनरशिप क्या करने वाले, Preeti International will become a major supplier partner of a Godrej industry for home furniture product. तो इस प्रकार के कॉन्ट्रैक्ट्स इनको यहाँ पे मिलने चाहिए। एक गोदरेज के साथ जाके बहुत अच्छी बात हुई है, बट ऐसे और भी अलग-अलग कंपनीज के साथ अगर ये जाएंगे तो इनको क्या मिलेंगे, एक फिक्स कॉन्ट्रैक्ट्स मिलेंगे। क्योंकि गोदरेज अगर देखा गया तो बहुत बड़ी कंपनी आपको पता ही है, एंड रेप्यूटेड नाम है, बहुत रेप्यूटेड ग्रुप है, सौ साल पुराना ग्रुप है। तो ये तो मतलब बोलते हैं ना, कंपनी अपने फ्रंट पेज पे ही छाप देगी कि भाई हम गोदरेज के साथ पार्टनरशिप में यहाँ पे आ चुके हैं। तो ये क्या करता है, छोटी कंपनी को एक नेक्स्ट लेवल पे लेकर ये जा सकता है। देन अगर हम लोग बात करें दोस्तों इस कंपनी का सबसे खतरनाक पॉइंट कौन सा वाला, दोस्तों ये केवल 200 करोड़ की कंपनी है। तो मैं ओपनली कहना चाहूँगा, आज ये कंपनी है, कल रहेगी या नहीं रहेगी किसी की भी गारंटी नहीं, क्योंकि ये छोटे कंपनीज का यही होता है दोस्तों। अगर गोदरेज ने हाथ खींच लिया पीछे तो ये कंपनी आपको लिटरली पचास, साठ, सत्तर, अस्सी परसेंट भी क्रैश होते हुए देखने को मिल जाएगा, ठीक है। ये रिस्की टाइप की कंपनी होते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें क्या करते हैं हम लोग, रिटेल इन्वेस्टर स्किप कर देते हैं, अरे यार बोरिंग चीज़ें क्या पका रहे हो सर, डायरेक्टली बता दो बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा। अरे ऐसा नहीं, रिस्क तो जानो। 200 करोड़ का मार्केट कैप का अर्थ समझते हैं कि 500 करोड़ से अगर कम कंपनी रहेगी मार्केट कैप, NANO CAP, तो SEBI की इसके ऊपर अलग अलग रेस्ट्रिक्शन है। अगर कल ये चार्ट पैटर्न कुछ ज़्यादा ही भागने लग गया ना, एंड SEBI ने अगर इसके ऊपर रेस्ट्रिक्शन डाल दिए, तो ये स्टॉक सिर्फ दो परसेंट से ही चलेगा, मतलब ऊपर नीचे, तो ज़्यादा मूवमेंट भी नहीं होगी। तो ये पॉइंट हम लोग को पता है यहाँ पे होना चाहिए। अभी ये चीज़ें जिसको पता ही नहीं है वो भी जाके निवेश करके बैठ जाता है एंड बाद में बोलते हैं अरे स्टॉक तो भाग ही नहीं रहे। अरे ऐसा थोड़ी ना होता है, ये चीज़ें हमें पता होनी चाहिए। सो प्रीति इंटरनेशनल की बात करें तो बैलेंस शीट इसकी हम कह सकते हैं एक अच्छी बात है कि डेट फ्री कंपनी, एक छोटी कंपनी में डेट फ्री होना थोड़ा अच्छा बात माना जाता है। थर्टी थ्री सी आर का हम लोगों को रिजर्व देखने को मिला जो कि बहुत ही कम है, बट 200 करोड़ के कंपनी के हिसाब से ये सारी चीज़ें ठीक ही नज़र यहाँ पे आ रही है। देन अगर हम लोग बात करें कंपनी के नंबर बहुत सीसॉ टाइप के हो सकते हैं। 76 लैक्स का प्रॉफिट, करोड़ों का भी बात नहीं हो रहा है दोस्तों, 76 लाख का प्रॉफिट, फिर हो गया 1.92 करोड़, फिर 2 करोड़, 3 करोड़, 4 करोड़, 7 करोड़, 7 करोड़ 31 लाख, ठीक है। तो छोटे कंपनी में स्कोप होता है ग्रो करने का, ठीक है। अभी जिस कंपनी का नेट प्रॉफिट 100 करोड़ है उसको जंप करने के लिए टाइम लगेगा। अभी ऐसे कंपनी को अगर एक बड़ा ऑर्डर मिल गया तो 7 करोड़ का 10 करोड़ होने के लिए भी ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। इसीलिए छोटे कंपनी में अच्छा खासा स्कोप हम लोग को ग्रोथ का देखने को यहाँ पे मिल जाता है। तो ये पॉइंट भी हम लोग को पता है यहाँ पे होने चाहिए। सो अगर आप चाहो तो प्रीति इंटरनेशनल जैसी कंपनी को भी स्टडी कर सकते हो, बट बहुत वॉलेटाइल है दोस्तों। अगर आप चेक करोगे, ये देखिए जब गिरते हैं ना क्रैश, तो मतलब जो बिगिनर है वो तो उसको तो हार्ट अटैक ही आ जाएगा। ये देखिए सीधा पचास परसेंट गिर गया, इसको मजाक में मत ले लेना, बहुत सारे लोग ऐसे सुनकर छोड़ देते हैं। देखिए ऐसा एकदम रॉकेट की तरह भागा, फिफ्टी परसेंट डाउन, कोई बड़ी बात नहीं, यहाँ पे भी फिफ्टी परसेंट डाउन। ये चीज़ें इस प्रकार से चलती है। इसलिए छोटे कंपनीज को कवर करते वक्त थोड़ा सा मुझे संभल कर कवर करना पड़ता है, क्योंकि जो बिगिनर रहेगा वो बस ब्लाइंडली ऐसा चले जाएगा इसमें, तो उसको बहुत ज़्यादा दिक्कतें हो सकती है, वो झेल ही नहीं पाएगा इतनी सारी चीज़ें, वो लॉस में बेचकर निकल जाएगा। सो ठीक है दोस्तों, जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे सारे मैंने यहाँ पे कवर कर लिए। जाते जाते सेम अगेन डिस्क्लेमर देना चाहूँगा, कोई रिकमेंडेशन नहीं, बाय करो सेल करो, वो आपकी मर्जी है करके, बट यस उस डायरेक्शन में आप लोगों की स्टडी यहाँ पे रहनी चाहिए, आपका दिमाग चलना चाहिए कि आने वाले नेक्स्ट पाँच दस साल में कहाँ पे पैसा ज़्यादा चलने वाला है, कहाँ पे बिजनेस बड़ा बनने वाला है, दैट्स इट. उस सेक्टर को पिक करके, अच्छे स्टॉक्स को पिक करके निवेश करके रख लीजिए। कोई रिस्की कंपनी अगर मिल जाती है वहाँ पे चाहो तो एस क्यू एस सी का फॉर्मूला लगाकर निवेश करके रख लीजिए एंड चेक कीजिए कि रिटर्न्स बन रहे हैं कि नहीं। इसी हिसाब से दोस्तों रिटर्न्स यहाँ पे बनते हैं। सो आशा करता हूँ वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, तो चाहो तो इसको आप लाइक एंड शेयर कर सकते हो। एंड डीमैट अकाउंट अगर आपने अभी तक ओपन नहीं किया तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में पच्चीस वीडियो की लिस्ट आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया, प्रॉपरली कमेंट में मेंशन कर देना, तो हफ्ते भर के अंदर अंदर सारे lectures मेरे सर से फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दिए जाएंगे, ताकि आप शेयर बाजार को आसान भाषा से सीख सको। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।